बच्चों नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? आज आप लोगों का स्वागत है क्या आप जानते हैं सीरीज में, और इसमें आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं Cold start सिद्धांत या Cold start Doctrine. क्या आप जानते हैं Cold start Doctrine? ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण सिद्धांत है और भारत के मिलिट्री ऑपरेशंस के लिए बनाया गया एक सिद्धांत है। अगर हम लोग बात करें तो इसका उद्देश्य है 48 घंटे के अंदर अंदर सेना को लामबंद करना, सेना के सारी टुकड़ियों को एक साथ लामबंद करना। बच्चों, अगर आप इसकी पृष्ठभूमि के बारे में जानना चाहते हैं कि इसकी जरूरत क्यों पड़ी, भारत शुरुआत से एक ऐसा देश रहा है जिसने युद्ध को कभी भी करने का पहल नहीं किया है। भारत ने कभी भी युद्ध के उद्देश्य से अपने आप को पहलकारी नहीं बनाया है, लेकिन इसको भारत ने जब हमेशा अपने आप को शांतिपूर्ण देश के रूप में प्रयोजित किया और हमेशा अपने आप को शांतिपूर्ण देश के रूप में रखा और कभी भी किसी देश पे हमला करने को नहीं सोचा और मित्रता निभाई, लेकिन वर्ष 2001 में भारत के लोकतंत्र के मंदिर संसद पर एक हमला हुआ और इस कायराना हमले के पीछे भारत के पड़ोसी देश का हाथ सिद्ध हुआ। इस कायराना हरकत ने भारत को अपनी नीति में कुछ परिवर्तन करने को बाध्य किया और भारत ने क्या किया? भारत ने धीरे-धीरे अपने आप को एक ऐसी रणनीति बनाई और एक ऐसी रणनीति के रूप में विकास किया कि अगर कभी भी भारत के ऊपर किसी भी तरह का हमला होता है तो 48 घंटे के अंदर अंदर भारत की सेना को, समूची सेना को तैयार कर करके उस संभावित क्षेत्र पे भेज दिया जाए। विशेषकर ये अगर आप बात करते हैं तो हमारे जो पश्चिमोत्तर क्षेत्र है उस पश्चिमोत्तर क्षेत्र के लिए तैयार किया गया। और ऑब्वियस सी बात है, इसमें आपको विशेष रूप से ध्यान रखना होगा कि ये किसके खतरे को देखते हुए बनाया गया है, तो भारत के पड़ोसी देश पाकिस्तान के खतरे को देखते हुए बनाया गया। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि भारत में सीमा पार आतंकवाद एक महत्वपूर्ण समस्या रहा है और भारत ने इसका दंश कई दशकों तक झेला है। भारत ने इसके लिए विश्व को भी अपनी इस चिंता से अवगत कराने का प्रयास किया, लेकिन भारतीय चिंता पे किसी ने भी तवज्जो नहीं दी थी। लेकिन जब अमेरिका पे हमला हुआ तो भारत की चिंता से विश्व रूबरू होता है। उसे लगता है कि नहीं, भारत का ये जो आतंकवाद के विरुद्ध किया गया प्रयास है, ये वास्तव में भारत के लिए और विश्व के लिए चिंता का विषय है। लेकिन भारत किसी, जब भारत की संसद पे हमला हो जाता है तो भारत किसी के भरोसे पे नहीं रह सकता था। इसलिए Cold start सिद्धांत का परिचालन किया गया और यह एक ऐसा सैन्य सिद्धांत मिलाया, बनाया गया जिसके अंतर्गत आदेश मिलते ही 48 घंटे के अंदर अंदर सारी सेना हमले के लिए तैयार हो जाएगी और भविष्य में जो सेना है उस भविष्य की में इस सेना को तुरंत मूवमेंट दिया जा सकेगा और उस संभावित क्षेत्र पर भेजा जा सकेगा। बच्चों, अगर हम लोग बात करें तो इसमें क्या है, इसमें अगर उद्देश्य आप देखते हैं तो समझ में आ गया होगा कि संभावित हमले के लिए अपनी सेना को तैयार करना और सारे सेना के बीच में एक सामंजस्य तैयार करना। और अगर हम लोग देखते हैं तो इसमें क्या है, इसमें सबसे पहले कुछ पॉइंट्स आपको जानने चाहिए। इसमें सबसे पहली चीज कि अगर किसी सेना ने हमला किया, चाहे वो परमाणु हमला भी हो, तो उस हमले को रोकने के लिए तत्पर रहना, इमीडिएट स्टार्ट, इमीडिएट स्टार्ट करना अगर किसी भी तरह का कोई संभावित हमला होता है तो। और अगर हम लोग देखते हैं तो भारत के विभिन्न हिस्सों में जो संभावित हमले हो रहे हैं और जो पश्चिम की सीमा है उस पश्चिम सीमा पे, पश्चिम सीमा पे इसको क्या करना, मजबूती प्रदान करना। इसी उद्देश्य से हम लोगों ने Cold start टेक्नोलॉजी बनाई। यद्यपि इस सिद्धांत की पाकिस्तान के द्वारा आलोचना की गई और कहा गया कि पाकिस्तान भी एक परमाणु संपन्न देश है और अगर आप इस तरह के किसी भी तैयारी को करेंगे तो इस तैयारी के क्रम में इसका तात्पर्य है कि आप हमसे युद्ध करने के लिए तैयार हो रहे हैं। तो भाई अगर तुम हमारे लिए किसी तरह की बुराई सोचोगे भी तो उससे पहले तुम्हारे इस हमले को न सिर्फ वास्तविक जवाब दिया जाएगा बल्कि तुम्हें तुम्हारा नामो निशान मिटा भी दिया जा सकता है। इसी उद्देश्य से तो हमने इस चीज को तैयार किया है। हालांकि अगर हम लोग बात करें इस सिद्धांत में, तो इस सिद्धांत में पाकिस्तान मेन टारगेट है। क्यों मेन टारगेट है? क्योंकि उसी के द्वारा सीमा पार आतंकवाद को प्रायोजित किया जा रहा है। इसलिए अगर हम लोग देखते हैं तो क्या किया जाना चाहिए, पाकिस्तान इसके अपने अगेंस्ट मानता है, यही इसकी आलोचना वो करता है। साथ ही अगर हम लोग देखते हैं तो चीन पाकिस्तान का कई मामलों में सपोर्ट करता है। इसके पीछे रीजन है कि जो सियाचिन का क्षेत्र है वो सियाचिन का क्षेत्र चीन के एक प्रांत को जोड़ता है और चीन का वो जो प्रांत है उस प्रांत के लिए वो महत्व रखता है। इसलिए चीन इसमें कई मामले में पाकिस्तान का आंख मूंद के सपोर्ट करता है, लेकिन भारत अपने आप को रक्षित करने में सक्षम है और इसी उद्देश्य से भारत ने क्या किया, एक Cold start टेक्नोलॉजी बनाई और Doctrine बनाया और इसमें सारी सेनाओं को एकत्रित किया और कहा कि तुरंत अलार्मिंग सिचुएशन में 48 घंटे के अंदर अंदर जो हमलावर सेना है उसको पूरी तरह से नेस्तानाबूद कर दिया जाएगा। यह भारतीय सुरक्षा के लिए बहुत महत्वपूर्ण है और Cold start टेक्नोलॉजी और Cold start Doctrine जो है वो क्या करता है, तीनों सेनाओं के समन्वय से किसी भी भारत के संभावित खतरे से सुरक्षा प्रदान करता है। तो बच्चों ये आप समझ गए होंगे कि Cold start Doctrine किससे संबंधित है, इसका उद्देश्य क्या है, किसके लिए बनाया गया है और वो भारतीय सुरक्षा के लिए कितना महत्वपूर्ण है। तो इसी तरह के नए वीडियोस और नए सीरीज को देखने के लिए आप एग्जामपुर से जुड़ना न भूलें और हमारे शॉर्ट वीडियोस को देखते रहें। इसमें बहुत सारी नई चीजों को लेकर करके हम लोग आ रहे होते हैं। आप मेरे अलावा कई टीचर्स की क्लासेस साथ-साथ आप कर कर सकते हैं और देख सकते हैं। रजत सर की क्लासेस आती हैं रात में 12 बजे से लाइव, जो सोमवार, मंगलवार और बुधवार को होती हैं, और मेरी शॉर्ट वीडियो सीरीज बृहस्पति, शुक्र और शनिवार को होती है। तो अगली सीरीज में आपका इंतजार रहेगा। इसके साथ ही ये Cold start Doctrine को मैं आप लोगों को बता, आप लोगों के लिए छोड़ जा रहा हूं। धन्यवाद आपका।